नमस्कार, मैं भूला कुमार, मैं हिंदी विषय से अशनाकुत्तर हूँ मेरा घर समस्तिपूर जिलान तरकत कवी आरसी परसाद एबंबिद्वान ओधैनाचारी की जन्म अस्थली रोसरा है समस्तिपूर पुरुव मुखमंतरी जननायक करपूरी ठाकुर की जन्म अस्थली भी है यहां सिव के अनन्य भक्त महाकवी विद्यापती ने अपने जीवन के अंतिम दिन गुजारे थे समस्तिपूर की मुख्य भासा हिंदी एवं मैथली है मैं वर्स 2014 से बेगु सराजीला अंतरगत उतकर्मित मादमिक विद्याले एजनी में परखन असनातक सिख्षक के रुप में काले रथ हूँ बेगु सराजीला गंगा के उतरी किनारे पर बसा एक औध्योगिक जिला है यह राष्ट कभी रामधारी सिंग दिनकर की जन्म अस्थली एवं बिहार के पहले मुख्यमंतरी बिहार के स्री डॉक्टर सरी किष्ण सिंग की कर्म अस्थली भी है बेगु सराज में आजाद भारत की पहली तेल रिफाइनरी बेगु सराज मुख्याले से 22 किलो मिटर उत्तर दिसा में कावर जिल इस्थित है जिसे फाल फिलहाल इसिया की ताजे पानी की सबसे बड़ी ऑक्सुबो जिल घोसित की गई है कावर जिल और इसके आसपास के नम छितर को कावर पक्छी भीहार काते हैं यहां जारे के दिनों में साइवेडियन पक्छी बहुत सारे संख्याम आते हैं यह अस्थल पढ़्याटकों के लिए एक खुबसूरत पिक्निक एस्पोर्ट भी है मेरे बिद्याले की समस्या ये थी कि बच्चे रूची लेकर पढ़ते नहीं थे आते तो थे पर पढ़ाई को वाव समस्ते थे तो मैंने क्या किया कि अब उनको रूची आ जाए पढ़े और साथ साथ मरोरंजन भी हो चुकि बच्चों को खेलना बहुत पसंद होता है इसके लिए हमने सिरी अरविंदो सोसाइटी से नवाचार ट्रेनिंग प्राप्त किया था खेल खेल में सिक्षा नवाचार अभी नए के द्वारा सिक्षन इन सभी तरीकों का मैंने बच्चों के साथ यूज करना शुरू किया गरहों के बारे में बताना था तो मैंने कुछ बच्चों को गरह का नाम दे दिया और उनको बाड़ी बाड़ी से अपने बारे में बताना था जैसे कि मैं प्रिथ्वी हूँ, मैं सुक्र हूँ, मैं सनी हूँ, आदे इस तरह के अभिने के द्वारा जब बच्चे बताने लगे तो उनका हेजिटेशन भी दूर हुआ और मज़ा भी आने लगा फिर हम पढ़ाने के बाद रिविजन के लिए खेल भी करवाते थे तो उनको काफी मज़ा आता था इस प्रकार से हमें काफी मदद मिली J.I.I.E. के टीम से मेरा विद्याले रॉल मोडल बन सकता है क्योंकि हम सभी सिक्षक अच्छे तरह से कारे कर रहे हैं अंत में इस बेहतरीन परसिक्षन के लिए मैं स्री सुमन सौरव सर, स्री अरविंदो ससाइटी एवं HDFC बेंग को धन्यवाद देता हूँ धन्यवाद